नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो देखिए, इस वीडियो में हम लोग NLC GET के जो आज एग्जामिनेशन आपकी हुई थी तो उसका हम लोग रिव्यू देखेंगे और देखेंगे कि पेपर का पैटर्न किस टाइप का था आपका, जो भी टेक्निकल नॉन टेक्निकल पार्ट है, जिससे कि आने वाले जो भी कैंडिडेट है जिनका एग्जामिनेशन अभी होने वाले हैं तो उनको जो है कुछ हेल्प मिल सके। तो चलिए देखते हैं हम लोग। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे जो आपका पेपर का पैटर्न था आपका और कितने क्वेश्चन पूछे गए थे आपके सभी सेक्शन से, तो कुछ इस तरीके के आपके थे। तो देखिए, जो टेक्निकल और नॉन टेक्निकल मिला के आपके टोटल जैसे 120 क्वेश्चन आपके थे इसमें से, तो जिसमें कि हम नॉन टेक्निकल की बात करते हैं तो जनरल अवेयरनेस जो आपका है तो इसमें से आपके 5 क्वेश्चन पूछे गए थे। और वहीं पर क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की बात करते हैं तो इससे आपके 10 क्वेश्चन पूछे गए थे। जनरल इंग्लिश से आपका जो है 5 क्वेश्चन पूछे गए थे और डेटा इंटरप्रिटेशन से आपका इससे 10 क्वेश्चन आपके पीछे गए थे। आपका जो है एप्टीट्यूड से मिला जुला के आपके जैसे इससे ही 10 क्वेश्चन है, ये दोनों अलग अलग सेक्शन में आपके पूछे गए थे। एप्टीट्यूड 10 अलग और क्वांट आपका अलग 10 क्वेश्चन और 10 क्वेश्चन लॉजिकल रीजनिंग से आपके थे। तो कुल मिला के आपका 40 क्वेश्चन जो था आपका, तो ये नॉन टेक्निकल पार्ट से आपके थे। और वहीं पे हम बात करते हैं जो प्रोफेशनल नॉलेज यानी कि जो टेक्निकल पार्ट आपका, तो इससे आपके जो है बाकी जो एज पैटर्न आपका दिया था 80 क्वेश्चन, तो आपको एज it is इसके थे। तो ये कुछ आपका पेपर का पैटर्न था कि कितने नंबर ऑफ क्वेश्चन हर एक सेक्शन से आपके पूछे गए थे। तो यहाँ पे हम लोग एक एक करके सबको एनालिसिस करेंगे। हम लोग सबसे पहले हम बात करते हैं जनरल अवेयरनेस का। तो देखिए, इससे आपके टोटल 5 क्वेश्चन आपके पूछे गए थे। तो कुछ क्वेश्चन जो हमें मिला था कैंडिडेट के द्वारा, तो इन्होंने कुछ इस तरीके से क्वेश्चन देखिए आपके बताए थे। क्वेश्चन जो आपका था तो वो करंट अफेयर से और साथ में आपके इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से और इंडियन इकोनॉमी से रिलेटेड आपके क्वेश्चन कुछ पूछे गए थे आपके, और कुछ बायोलॉजी से भी कुछ लोग बता रहे थे क्वेश्चन पूछा गया था। तो क्वेश्चन एक आपका जैसे पूछा गया था कि who won the humanitarian award in 2019, तो 2019 में ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड जो है किसने जीती थी। तो इसका देखिए जो आंसर आपका मे भी हो सकता है आपका यहाँ पे कि प्रियंका चोपड़ा को दिया गया था यूनिसेफ के द्वारा, प्रियंका चोपड़ा को और साथ में डेनी केन के, तो इन दोनों को जो है ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड दिया गया था 2019 का। और इसके बाद एक और क्वेश्चन जो मिला था हमें कैंडिडेट से, उन्होंने बताया था कि ये क्वेश्चन आपका इस तरीके से पूछा था कि who won the recent China title in tennis. तो टेनिस में देखिए चाइना टाइटल जो होता है तो ये कौन जीता था रिसेंट में जो भी हेल्ड हुई थी। तो देखिए इसका आंसर यदि आप लोगों ने देखा होगा तो विमेन सिंगल की यदि हम बात करते हैं और मेन सिंगल दोनों इसकी होती है अलग अलग कैटेगरी में, तो विमेन सिंगल में 2019 का जो हुआ था तो उसमें जीती थी नोआमी ओसाका ने, जो कि ये एशले बार्टी को इन्होंने हराया था। और 2020 की हम बात करते हैं तो ये देखिए कोविड नाइन्टीन के पेंडेमिक के चलते जो है ये हेड नहीं हो पाई थी, तो मे बी आपका 2019 का ही उसमें दिया होगा ऑप्शन आपका। और वहीं मेन सिंगल के यदि हम बात करते हैं आपका, तो इसमें देखिए 2020 में कोई अभी जैसे हो नहीं पाया है इसका कोरोना वायरस के चलते, लेकिन 2019 की बात करते हैं मेन सिंगल में तो ये जीता गया था डोमिनिक थीन के द्वारा। और वहीं पे हम बात करते हैं आपका जैसे जो भी रनर अप थे इसके, तो वो थे स्टेफनोस टिडिस्पियस थे इसके। तो ये आपका हो सकता है अब मेन सिंगल का पूछा था या फिर विमेन सिंगल का पूछा था, ये ज़्यादा क्लेरिफिकेशन नहीं हुआ, बट ये आपका दोनों में से कोई भी अगर होगा तो ये आंसर आपका होगा। नोआमी ओसाका विमेन सिंगल से और मेन सिंगल से डोमिनिक थीन आपका हो जाएगा। और दो क्वेश्चन इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से आपके थे, कुछ आर्टिकल से क्वेश्चन थे और कुछ जो है कंपैरिजन से रिलेटेड कुछ टाइप के क्वेश्चन थे जो कि क्लियरली हमें मेंशन नहीं किया गया था कि क्या था उसमें। और एक क्वेश्चन आपका इंडियन इकोनॉमी से रिलेटेड था। तो देखिए ओवरऑल जो जीके का जो सेक्शन आपका था तो ये आपका ईजी टू मॉडरेट था, कोई इसमें आपको स्पेशल स्टडी करने की ज़रूरत नहीं है। बस आप लोग जो क्वेश्चन सीरीज चल रहा था उसको यदि आपने देखा होगा तो मैं भी आपको उससे ज़रूर कुछ ना कुछ बेनिफिट आपको मिले होंगे। और वहीं देखिए हम बात करते हैं आपका एप्टीट्यूड और एप्टीट्यूड की हम बात करते हैं क्वांटिटिव एप्टीट्यूड का। तो इसमें देखिए टोटल आपके 10 क्वेश्चन आपके पूछे गए थे और ये प्योरली आपका अर्थमेटिक से पूछे गए थे, इसमें कोई भी एडवांस मैथ से आपके क्वेश्चन नहीं पूछे गए थे। तो मोस्टली जो सेक्शन आपके पूछे गए थे जो कि इसमें आपका था तो आपका नंबर सिस्टम, परसेंटेज, सिंप्लीफिकेशन और इसके साथ में time and work, speed time distance, profit and loss और बोडमास बेस्ड क्वेश्चन आपके कुछ इसमें पूछे गए थे। साथ में सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट और पाइप एंड सिस्टम और बोट्स एंड स्ट्रीम से ये सारे क्वेश्चन आपके पूछे गए थे। अब इसमें देखिए मल्टीपल जो सेट्स आते हैं इसमें, तो किसी में क्वेश्चन ये वेरी कर सकता है, किसी में एक सेट से ये टाइप के क्वेश्चन आते हैं तो किसी में दूसरे सेट से दूसरे टाइप से, मतलब कि दूसरे जो पोर्शन है सेक्शन से आ जाते हैं क्वेश्चन आपको। बट ओवरऑल जो रहता है तो सबका लगभग एक ही रहता है ये क्वेश्चन। तो ये जो क्वांटिटिव एप्टीट्यूड था आपका, तो 10 क्वेश्चन में से जो है आपका लगभग 5 क्वेश्चन तो बिल्कुल इजी थे आपके, और ज़्यादा कोई हाई लेवल का नहीं दिया गया था आपका, यानी कि जो एसएससी का जो प्री लेवल का जो एग्जामिनेशन आपका होता है तो उसी के लेवल पे आपका ये पूछा गया था डीआई सॉरी जो आपका क्वांटिटिव एप्टीट्यूड है। और 3-4 ऐसे कुछ क्वेश्चन थे आपके इसमें कि जिसमें कि टाइम कंज्यूमिंग थे, मतलब कि उसमें आपको सॉल्व करने के लिए जो है थोड़ा सा आपको कैल्सी की भी जरूरत पड़ सकती है, तो वो ज़्यादा नहीं, आपके पास केवल 3 क्वेश्चन ही एक ऐसे बोलते थे कैंडिडेट ने कुछ बोला था कुछ कुछ लोगों ने, बाकी सब ओवरऑल ईजी रहा था। तो ये सेक्शन जो आपका क्वांटिटी एप्टीट्यूड का था आपका, तो ये ईजी टू मॉडरेट सेक्शन आपका रहा था ये। और वहीं पे देखिए दूसरा जो पोर्शन इसमें था आपका दैट इज डेटा इंटरप्रिटेशन का, जिससे कि आपके 10 क्वेश्चन आपके पूछे गए थे। तो ये आपका काफ़ी इजी था, इसमें कोई भी जो है आपको स्पेशल पढ़ने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी आपको। यदि आप लोग क्वांटिटिव एप्टीट्यूड आपने अगर अच्छे से पढ़ा होगा, जैसे उसमें आपका रहता है, उसमें आपका रहता है एवरेज निकालने का, या फिर और भी उसमें आपके रहते हैं परसेंटेज कैलकुलेशन का, तो उसी के बेस पे आपके डीआई के क्वेश्चन आपके रहते हैं, जिसमें कि टेबल के फॉर्मेट में और लाइन चार्ट या फिर जो कॉलम या बार ग्राफ के फॉर्मेट में आपके दिए जाते हैं। तो मोस्टली आपका इसमें टेबल टेबल डीआई और लाइन चार्ट के बेस्ड क्वेश्चन आपके आए हुए थे।
तो ये सेक्शन काफ़ी इजी था, दस में से आप लोग जो है दस क्वेश्चन भी इसको आप लोग सॉल्व कर सकते हैं। तो ये वाला पोर्शन जो है ईजी रहा था, इसको आप लोग कोई स्पेशल पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। बस आप लोग जो बैंक का जो एस बैंक का जो एग्जाम होता है आपका, जिसमें कि क्लर्क का जो एग्जामिनेशन होती है प्री लेवल का, तो प्री लेवल का जस्ट पैटर्न आप मान के चलिए, या फिर जो एसएससी में भी जो आपके डीआई पूछे जाते हैं प्री में, जो कि क्वांट में आपका आता है, तो बस वही लेवल का था, इसमें कोई ज़्यादा टफ लेवल का नहीं था, जो कि स्टूडेंट के द्वारा ऐसे बताया गया था। और बाकी हो सकता है कि आगे ये लेवल आपका कुछ उतना ज़्यादा तो नहीं बढ़ाएगा, लेकिन मे भी आपका इसी टाइप का ही रख सकता है। तो ये सेक्शन भी आपका ईजी रहा था, इसमें आप लोग फुल स्कोर कर सकते हैं। और वहीं पे नेक्स्ट पार्ट आपका है दैट इज general English का है। तो इनसे आपके पांच क्वेश्चन आपके पूछे गए थे। तो क्वेश्चन देखिए जो आपके पूछे गए थे, तो इसमें आपका स्पोर्टिंग एरर से आपके थे, लगभग दो क्वेश्चन इसमें से आपके थे। तो स्पोर्टिंग एरर आपका जो प्योरली ग्रामर बेस्ड पे आपका है, जो कि आपको जितने भी ग्रामर के जो रूल्स होते हैं, जैसे आपका एडजेक्टिव से, नाउन से, प्रोनाउन से, इसके बाद सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट प्रीपोजिशन से, तो ये सारे रूल्स आपको याद करने होंगे। तो उसके बेसिस पे क्वेश्चन आपके पूछे गए थे। तो इसके लिए हमने pdf भी आपको प्रोवाइड किया था इंग्लिश का, और साथ में एक क्वेश्चन सिनोनिम से और एक क्वेश्चन एंटोनिम से आपका पूछा गया था। तो क्वेश्चन देखिए एक सिनोनिम का आपको पूछा गया था एज गिवन बाय कैंडिडेट कि कॉनकॉर्ड का सिनोनिम क्या होगा। तो देखिए कॉनकॉर्ड का जैसे इसका मतलब होता है कि that is agreement between person, group या फिर कोई नेशंस के बीच में जो एग्रीमेंट होती है तो उसको बोलते हैं हम लोग कॉनकॉर्ड बोलते हैं हम लोग। तो अब आपका ऑप्शन पे डिपेंड करेगा कि वहाँ पे क्या दिया हुआ था, तो उसके बेसिस पे आपको मार्क करना होगा। और वहीं पे एक और आपका पूछा गया था कि कैप्टिव का अपोजिट वर्ड क्या होता है। तो देखिए कैप्टिव का मतलब होता है कि किसी को प्रिजनर की तरह बंदी बना के रखना, उसे ऐसे कैद करके रखना। तो इसका अपोजिट वर्ड में आपका देखिए ये सारे हो सकते हैं, जैसे डिसइल्यूशन, फ्री या इंडिपेंडेंट या लूज आपका हो सकता है। तो डिपेंड करेगा कि ऑप्शन में आपका क्या दिया हुआ था। तो कुछ ये इस टाइप के क्वेश्चन आपके थे। तो general english भी आपका काफ़ी उतना ज़्यादा हार्ड नहीं था, ये आपका ईजी ही लगभग था। यदि आपने अच्छे से पढ़ा होगा इंग्लिश को तो आप लोग आराम से क्वेश्चन को कर सकते हैं, क्योंकि पाँच ही क्वेश्चन आपके थे और इसमें कोई स्पेशल आपको आगे पढ़ने की ज़रूरत भी नहीं है। बस आप लोग सिनोनिम्स एंटोनिम्स आप लोग देख लेना, जो लिस्ट हमने आपको दिया हुआ है इंग्लिश का, और साथ में और भी आप लोग देख लेना जो इंपॉर्टेंट रहता है, और स्पोर्टिंग एरर के जो रूल्स रहते हैं आपके, तो उनको आप लोग स्टडी कर लेना, तो इंग्लिश आपका बन जाएगा। और वहीं पे हम लॉजिकल रीजनिंग की बात करते हैं तो इससे आपके दस क्वेश्चन पूछे गए थे आपके, और ये भी सेक्शन जो आपका था तो ये भी ज़्यादा उतना हार्ड नहीं था, या मॉडरेट आप बोल सकते हैं इसमें से। तो क्वेश्चन आपके जो है लगभग इन्हीं सारे सेक्शन में से आपके पूछे गए थे, जैसे कोडिंग डिकोडिंग और इसके साथ में सीरीज से आपका एनालॉजी से आपके पूछे गए थे। इसके अलावा जो आपका इसमें और भी रहते हैं आपके, जैसे स्टेटमेंट कंक्लूजन और सिलोलिज्म बेस्ड थे। तो ये सारे टॉपिक्स थे बिल्कुल जो कि पूछे गए थे आपके as given by the candidate review. तो ये सारे पोर्शन आपके हैं, तो आप लोग इसको पढ़ के जा सकते हैं ये सारे टॉपिक्स को। और लगभग यही है कि जो आप लोग एसएससी एग्जाम में या फिर और भी जो एग्जाम आप लोग देते हैं तो वही सब आपका है। इसमें बैंक का लेवल टाइप का कोई क्वेश्चन नहीं था कि आपको बड़े बड़े पजल दे देते थे देंगे आपको और आपको सॉल्व करना होगा। बस सिंपल आपके थे एसएससी लेवल के आपके थे, और जो रेलवे के एग्जाम जो आता है उसी लेवल का आपका टाइप का था इसमें। तो इसमें भी आप लोग काफ़ी अच्छा स्कोर कर सकते हैं। और ये सेक्शन आपका इजी टू मॉडरेट रहा था, कोई ज़्यादा टफ क्वेश्चन आपके इसमें से नहीं थे। तो ये सारे आपके नॉन टेक्निकल पार्ट से आपके थे। और देखिए टेक्निकल के यदि हम बात करते हैं तो देखिए टेक्निकल में आपका जो क्वेश्चन जो रहा था तो वो आपका जो है मोस्टली थ्योरेटिकल पार्ट से ज़्यादा पूछे गए थे। न्यूमेरिकल क्वेश्चन कुछ ही थे उसमें, थ्योरेटिकल ज़्यादा थे। और लगभग हर एक सब्जेक्ट, यानी कि कोई टेक्निकल सब्जेक्ट आपके जो होते हैं, लगभग मान लीजिए अगर टेन सब्जेक्ट है तो टेन सब्जेक्ट में से उन्होंने सभी में से पूछा हुआ था, कैंडिडेट ने इस तरीके से बताया हुआ था। और साथ में जो क्वेश्चन आपके थे तो वो बोल रहे थे कि जैसे आपका आईएएस का जो प्री लेवल का होता है तो लगभग इस टाइप के आपके थे, मतलब कि उसमें थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल टाइप के भी आपके पूछे गए थे क्वेश्चंस। और बाकी मोस्टली जो है रिपीटेड भी थे आपके, बाकी जो और एग्जाम में आपके इधर उधर से घुमा फिरा के पूछते रहते हैं। तो, तो आप लोगों से यही है कि बस आप लोग जितने भी प्रीवियस ईयर में पूछे गए हुए होंगे क्वेश्चंस आपके, तो आप लोग उनको रिवाइज कर सकते हैं। और साथ में अपना जो अपने शॉर्ट नोट्स बनाया होगा टेक्निकल का, तो उसको भी आप लोग स्टडी करके जा सकते हैं, तो आपका एग्जाम जो है अच्छा जाएगा। और आई होप कि जो जिन लोगों ने एग्जाम दे दिया है आज का तो उनका अच्छा ही गया होगा, और बाकी जिनका अभी होने वाला है तो उनका भी एग्जाम अच्छा ही जाएगा, ऐसा मेरा एक्सपेक्टेशंस है। तो आप लोग स्टडी करते रहिए, और भी आगे का अपडेट अगर आता है तो हम आपको इन्फॉर्मेशन देते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों, आई होप कि आपके लिए एग्जाम बेटर हो रहेगा आपका आने वाले दिनों के लिए। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।